तो फ्रेंड्स, बग्गा मामा का जैसे हमने पहले ही बताया था, अरे भाई next video pre wedding shoot ही होगा। तो देखिए हमारी जो चीज़ें हैं ना हमेशा सच ही होती है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था जिस तरह से वो शूज़ निकाल रहा था कि मैं यही पहनने वाला हूँ। तो आ गया और टाइटल कुछ इस प्रकार से है, our pre wedding shoot vlog, Aanchal के रिएक्शंस पार्ट वन। मतलब अभी सोचिए पूरी सीरीज बनेगी। हाँ अभी कंटेंट हाथ में आया, इतनी आसानी से थोड़ी छोड़ा जाएगा। तो part one, part two, part three, अभी पता नहीं कितने पार्ट्स आएंगे। So friends welcome to my channel, it's me Swati. बड़कन्नी जिज्जी का भी आया है, अब ट्रोल करो, कुछ इस तरह से टाइटल है, लेकिन उसमें कुछ भी नहीं है। उस वीडियो पे हम बात करेंगे, लेकिन कल करेंगे। अभी की जो मेरा फोकस है वो ये जो बग्गा मामा का Pre Wedding shoot आया है इस पे करेंगे। बाकी सौरभ, यस सौरभ जी का भी वीडियो आ गया है, सौरभ के व्लॉग नाम का चैनल है, जिसने नहीं देखा है सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने चैनल को भी मेंशन करा है। तो चलो भाई Pre Wedding shoot, और कहाँ ज्यादा दूर नहीं भाई, यही जो इनको रोज इन लोगों के वीडियो में आप लोगों ने देखा ही होगा, वो जो पुल, हाँ बस वहीं पे ये लोग पहुंचे हुए हैं, उस पूरे पुल पे इधर जाके इधर जाके बात करते हुए दोनों ने, आंचल ने पहना है एक येलो कलर का गाउन और मेकअप करके, और जो बग्गा मामा है पैंट शर्ट बस फर्स्ट टाइम पहनी है, कोट तो ब्लेजर तो डाला था लेकिन कोट पैंट पहली बार पहनी है। तो Pre Wedding shoot के लिए आ गए हैं और आंचल के साथ उनकी मम्मी है, ठीक है। तो वो तो आपने पिछले ब्लॉग में देख ही लिया था। तो लोहे वाला पुल, बग्गा बग्गी और दोनों कुड़मुड़ियाँ, यहाँ से स्टार्टिंग हुई है। स्टार्टिंग में खूब सारी क्लिप्स वगैरह को एक अच्छा सा उन्होंने बनाया, पहले थंबनेल में भैया गॉगल्स वगैरह भी प्रयोग यूज़ किया है, जो भी वो लोग प्रॉप्स यूज़ करते हैं। Pre Wedding shoot के लिए आ चुके हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज है मेरा Pre Wedding shoot, ये स्टार्टिंग में बग्गा बोल रहा है और Pre Wedding shoot नहीं बोला उसने, बोला प्री वेडिंग का शूट है आज, और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और हैप्पी हूँ। और मेरे को आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करनी थी। ये जो टाई है ना, टाई अपने हाथ में एक टाई दिखाते हुए कि ये मेरे पापा की टाई है और मैंने न्यू नहीं ली, मैंने सोचा इसको ही मैं पहन के शूट करवाऊंगा। हाय रे दैया, कितना इमोशनल एंगल बग्गा ने डाल दिया। अगर टाई नहीं होगी भी तो बग्गा झूठी बोलेगा कि ये टाई मेरे पापा की है। है बग्गा, कोई बात नहीं, ताकि लोगों को इमोशनल इमोशनल सबको कनेक्ट करवा पाए। इसको पहन के ही मैं शूट करूंगा और इसको पहन के ही ससुराल जाऊंगा। पहला फेरा मारने, भाई पहले से ही प्लानिंग कर ली है बग्गा मामा ने कि ये टाई मैं ज़रूर पहन के जाऊंगा, पहनने चाहे नहीं आती, खैर वो मैं वहाँ पे कैमरा पर्सन है उससे करवाऊंगा। और आंचल को होटल से लेके चलेंगे और फिर Pre Wedding shoot location पे पहुंच जाएंगे। क्रीम लगा लूँ, बाल बना लूँ, सेट कर लूँ बालों को, और टाई बांधने नहीं आती मुझे, ये अफसोस है। कोई बात नहीं, वहाँ पे जाके मैं उसको जो कैमरा वाला है उससे बनवा लूँगा। फिर लोकेशन वही पहुंच गए हैं पुल पे। और हेलो आंचल, गुड मॉर्निंग, कैसा लग रहा है? भाई आंचल को इंट्रोड्यूस कराया गया है। अब आंचल आप लोगों को दिखेगी अभी कितने पार्ट्स बनवाएगा बग्गा मामा, कंटेंट आया इनके पास। ससुराल आके, मतलब ससुराल नहीं, ससुराल से थोड़ा दूर आके तो आज तो भैया मैं आंचल को मोटी भी नहीं बोलूँगा, हाँ ये बोल सकते हैं थोड़ी हेल्दी बोल सकते हैं। बाकी आपने शुरू से देखा है जब जब आंचल वीडियोस में आती है, आंचल को कहीं ना कहीं बॉडी शेम खुद ही करते हैं, ये कई बार बोलते हैं हेल्दी हेल्दी मोटी मोटी, कुछ इस तरह से चीज़ें खुद ही बोलते रहते हैं। चाहे वो जब उसको नहीं अच्छा लगता तो तुमको नहीं बोलना चाहिए, लेकिन ये बोलता है, ये हमेशा ही बोलता है। आंचल को आज मैं मोटू नहीं बोलना है। फिर मेकअप दिखाया गया है कि कैसा लग रहा है, आंचल ने कैमरे के आगे आगे दिखाया, शायद लेंसेज भी वियर किए हैं। और एक बार मेरा पैंट कोट भी दिखा दे भाई, मेकअप तू छोड़, तू पहले मुझे दिखा। फिर कैमरा था आंचल के हाथ में और बग्गा को दिखाया गया अच्छे से, ओए होए तुझको तो मैं बंदा बना दूंगी, मतलब बंदा नहीं है आंचल, कहना क्या चाहती हो तुम, ये जानवर है, जानवर से इसको बंदा बनाओगी। और गाना गाते हुए दिखी है आंचल। और बाकी Pre Wedding की वीडियो बाद में दिखाएंगे, थोड़ी हम लोग क्लिप्स दिखा देंगे। मुझे डर भी लग रहा है भाई, ये तो पुल हिलता भी है, तो आंचल वाज लाइक ये पुल हिलता भी है। फिर फोन बग्गा ने ले लिया कि भैया तू गिर विर मत जाइयो, तू पता चले तू गिरे तो फिर भी ठीक है, मेरा फोन मत गिर, <laughs> फोन पानी में मत गिरा दियो। जब हिमाचल में फ्लड आया था वो बता रहा था कि यहाँ पे पानी इतना ऊपर तक आ चुका था, मुझे इतने सारे लोगों ने बोला। फिर आंचल ने फाइनली बोला thank you, हाथ जोड़ के कि आप लोगों ने, इतने सारे लोग मेरी तारीफ करते हैं कि आप बहुत सुंदर हो, इसलिए सबको thank you, मुझको बहुत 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 अच्छा लगता है। आपको तो, आप तो मेरी तारीफ ही नहीं करते, देखो लोग कितनी मेरी तारीफ करते हैं। देखो यहाँ पानी बहुत प्योर है, देखो पानी का sea green colour, sea green colour, मतलब यही बात बार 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 यही बोल रहा था। और पोल्यूशन नहीं है, गंदगी बिल्कुल भी नहीं है। आपके वहाँ पे पानी का कलर कौन सा होता है? तो आंचल वाज लाइक क्या बोलूँ क्या बोलूँ, ऐसा ही होता है। जब शहर में जाता है रिवर का पानी तब गंदा हो जाता है। ऐसे में खड़े होंगी आप उधर से आओगे, तो आंचल कह रही थी मैं इधर से आऊंगी आप उधर से आओगे और ऊपर से शूट करेंगे। तो बग्गा ने बोला ऊपर से जहा जहाज जाएगा, मतलब बग्गे को ड्रोन दूर दूर तक वर्ड मुंह में है ही नहीं। तो आंचल ने बोला उसको ड्रोन बोलते हैं, मतलब आंचल सुधार देगी बग्गे, तुम्हें इंसान बना देगी। और देखो जिसको तुम जहाज बोल रहे हो वो ड्रोन होता है, ड्रोन। पहले जहाज ही बोलते थे, बग्गे ने बोला तू ज़्यादा बताओगी मुझे, तो बग्गे ने अपने आप को भैया ऊपर रखते हुए उस पहले जहाज ही बोलते थे। वाह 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 वाह। खैर दोनों कुड़मुड़ियाँ आपस में गल्ला कर रही हैं, शहर दिखा रही है मम्मी अपनी कुड़मुड़ी को। कुड़मुड़ी की बॉन्डिंग वैसे इस बहाने कुड़मुड़ियों की बॉन्डिंग अच्छी वाली हो गई। मैं सोना लग रहा हूँ, उससे पूछ रहा था कैमरे में, फ्रंट कैमरे में दोनों एक दूसरे को देखे जा रहे थे, घूर घूर के देख रहे थे कौन ज़्यादा, किस में ज़्यादा, कि कौन ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और टाई भी नहीं लाया, कहाँ है? मम्मा के पर्स में। उसको लगा कि भाई टाई भी कहीं मैं मिस छोड़ छोड़ आया है वीडियो बनाने के चक्कर में, कंटेंट कवर करने के चक्कर में। तो आंचल ने बोला है, दुपट्टा ने बोला भाई वो जो टाई है वो टाई मम्मा के बैग में है। मम्मी ने ये चेन भी दी है। इसी दौरान आंचल ने भैया मौका फटाफट मौके पे चौका मारा और छपटाफट अपनी चेन दिखा दी। ये मेरी देखो सासू माँ ने मुझको चेन दी है है ना? मैं ये बताना भूल गई। मेरी सासू माँ ने, मम्मा ने सब कुछ रखा हुआ है तुम्हारे लिए। भाई आने वाले टाइम पे और दिखाना, इस चेन से क्या होता है? अभी जो दोनों नंदे हैं, बड़ी नंदे, वो सेट भी देंगी और आंटी जी और क्या क्या सेट चढ़ा रही है अपनी बहू रानी को? हाँ? अरे भैया इतने बड़े ऐसी थोड़ी, इतने बड़े यूट्यूबर की शादी हो रही है, इतनी बड़ी यूट्यूबर्स के भाई की शादी हो रही है तो गोल्ड में आंटी जी क्या क्या सेट चढ़ा रही हैं? ये या फिर चेन से ही, ना ना ना, सेट भी चढ़ने चाहिए बिल्कुल। खैर, फिर देख ये पानी का सी ग्रीन कलर, पीछे देख पहाड़ियाँ, उधर देख मंदिर, और हम लोग जब बैसाखी होता है तब उधर मंदिर में जाते हैं। तो आंचल बोल रही थी कि कल चले मतलब कल चले, मेरे को तो लग रहा है तीन चार दिन का प्लान। आंचल आराम से अपनी मम्मी को लेके आई है, तभी होटल विच रुके हुए हैं। तो उसने बोला अरे भैया दो महीने रुक जा, तेरे को घुमा देंगे, है ना? मतलब दो महीने रुक जा, अभी नवंबर चल रहा है तो शादी क्या दिसंबर के बाद है? हाँ, या पागल बनाया जा रहा है? खैर ये तो वक्त ही बताएगा। मम्मी वीडियो कॉल में दोनों को दिखा रही, मम्मी अपनी फ्रेंड्स को, मम्मी को भैया जब मौका मिलता है फ़ोन पे फटाफट फ़ोन घुमा लेती है, वीडियो कॉल दिखाती है, देखो मैं इस जगह पे हूँ। और सबसे फेवरेट काम उनको व्हाट्सअप स्टेटस लगाना होता है। मेरी तरफ से सबको नमस्ते बोलो, बग्गा ने भी फटाफट हाथ जोड़ के नमस्ते करना शुरू कर दिया, सबको हाई कर रहे थे दोनों। कमेंट करके बताना कि भैया हिमाचल अच्छा लग रहा है कि पंजाब। अरे अपने आप को हिमाचल रिप्रेजेंट कर रहे थे और आंचल को पंजाब रिप्रेजेंट कर रहा था। आंचल सोनी लग रही है कि मैं, तो आंचल ने तुरंत बोला कि तुमने मेकअप नहीं किया, तुम ही अच्छे लग रहे हो। तो फिर लड़के मेकअप नहीं करते तो क्योंकि सुंदर होते हैं, तो लड़कियां फिर पार्लर इसीलिए जाती हैं, लड़कियां सुंदर होती तो फिर पार्लर जाती ही क्यों, है ना। <clears throat> इनकी तारीफ करनी पड़ती है। और इतनी देर में ये बोलते बोलते बग्गा ने आंचल को, पीछे उनकी मम्मियाँ खड़ी थी, मम्मियों का भी कोई डर नहीं, आंचल को ऐसे हक करके, वाह जी वाह, हक तो किया, मतलब मुझे लग रहा था कि आंचल की मम्मी ने देख ही लिया था, बट ठीक है। हम्म, और तारीफ करनी पड़ती है वरना इनका मेकअप उतर जाता है, और शायद मेकअप उतर भी गया था थोड़ा सा, नहीं उतरता मेकअप, ये स्टिल मेकअप है, तुम्हें कुछ नहीं पता कैसा लग रहा है ये जंगल देख के, ये सी ग्रीन पानी देखकर। मुझको स्विमिंग करनी आती है, तुमको नहीं आती। वैसे हमने सुना है कि जो हेल्दी लोग होते हैं, बग्गा बोल रहा था फिर से यहाँ पे हेल्दी मोटापे, मतलब बग्गा तुम चाहते क्या हो बार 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 बार, फिर दुनिया बोलती है तब तुम लोग बॉडी शेमिंग बॉडी शेमिंग करते हो। आज अब जब से तुम वीडियोस में आंचल को दिखाते हो खुद ही बोलते रहते हो बार बार। बट मैंने सुना है जो हेल्दी होते हैं उनको जल्दी आ जाती है क्या स्विमिंग। तीनों की फिर फोटो खींची गई है, मतलब दोनों सास, दोनों कुड़मुड़ियाँ और आंचल। और इस बार भी मतलब आंटी जी येलो और उधर जो बग्गी है, है ना आंचल, उसकी भी ड्रेस, दोनों येलो येलो मैचिंग। हाथ रख के दोनों ने खिंचवाई फोटो, फिर मतलब आंचल के ऊपर मम्मी स्टेटस पर लगा लेना व्हाट्सएप पे, है ना, ये फोटो मैं आपको सेंड कर दूंगा। तीनों पंजाब ने इकट्ठी हो गई हैं साथ साथ। तो बग्गे ने बोला ये बात, मैं मम्मा फिर मैच हो गई, हाय दोनों मम्मा और बहू दोनों के कपड़े मैच हो गए। फिर आंचल को, आंचल घूम रही थी तो मम्मी जी ने बोला कि वो फोल्डिंग चेयर मंगा ले, वो यहाँ बैठ जाएगी। आंचल इतनी देर में नीचे ही बैठ गई मतलब वहाँ पे जो बीच में था पुल पे एरिया, वहाँ पे बैठ गई। फिर मम्मी ने शेयर किया, मम्मी आप वो बात क्यों नहीं बताती जब उस दिन बंदर ने, तो आंटी जी ने वहाँ पे प्रॉपर क्रॉस करके भाई अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि यहाँ पे बंदर बैठा था, सारा सामान मेरा गिरा दिया था और यहाँ पे ऐसे बैठ, बैठा हुआ था। और मैं रोती रोती फिर वापस गई। फिर मैंने प्रिया को, बड़कन्नी को बताया कि कि मंकी सारा सामान ले गया। तो वो बोली मम्मी आपको झपट्टा तो नहीं मारा, लेकिन मम्मी सामान के लिए रो रही हो, अपने लिए नहीं रो रही, बताओ। आंचल बोली मुझे गर्मी लग रही है इतनी देर में। मम्मी जी को कह रही थी अपनी मम्मी को कि देखो मैं सर्दियों में भी धूप नहीं लेती ना, तो मम्मी भी कहती नहीं। इतनी देर में जो बग्गा की मम्मी है, मम्मी जी ने बोला कि ये तो बिल्कुल अंग्रेजन है, अंग्रेजों को धूप नहीं चाहिए होती है, है? क्योंकि वही उनको ही धूप लगती है, है ना, ये तो अंग्रेजन है। मतलब वहाँ पे एक बड़कन्नी है जो बार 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 अंग्रेजन बोलती रहती है खुद को। यहाँ पे मम्मी जी ने भी आंचल को अंग्रेजन बोल दिया। खैर घर से टाइल वाले भैया बार बार फ़ोन कर रहे हैं, यहाँ पे भी देखो मुझे चैन से जीने नहीं दे रहे, मुझे चैन से अपने Pre Wedding shoot नहीं करने दे रहे। बार बार टाइल वाले भैया मुझे फ़ोन करके परेशान कर रहे हैं। मैंने बोला कि मत करो, मैं बिज़ी हूँ, बट ठीक है उनको भी काम करना है और हमारा काम भी ऐसे रुकना नहीं चाहिए। मैं और मम्मी जा रहे हैं प्री वेडिंग लोकेशन पे। और इसी बीच फिर बग्गा ने ये भी एक्सप्लेनेशन दी कि Preeto को चलना था, बट वो बोली पूरा दिन मुश्किल हो जाएगा, शाम के सात आठ बज जाएंगे। अरे भाई मतलब हर जगह ये क्या अत्याचार उस पर नहीं हो रहा, उसको बिल्कुल Pre Wedding shoot में भी इंक्लूड नहीं किया जाएगा। भैया लड़के की बहन, वो भी सगी बहन, ये कितना बड़ा अत्याचार है। मतलब ठीक है यार, एक दिन के लिए तो टाइम निकाल ही सकते थे, मतलब क्या है, मतलब झूठ छूट कुछ भी बोलना है, उसको लाए नहीं लेकिन बोलना जा रहा है कि उसने ही मना कर दिया। वाह रे वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। खैर आंचल मैं करता हूँ, मैं कर देता हूँ Pre Wedding shoot, है ना, इतना उनको नहीं करना आता जितना मैं कर दूंगा। बैठ गई पुल पे, वो फाइनली नीचे ही बैठ गई वेट करते करते। और फिर वो बात करते करते आ, खुद को उसको राज बना दिया, खुद को सिमरन समझ रही थी। और फिर हाथ ऐसे करके कि मैंने नेल एक्सटेंशन नहीं कराए, कल मैंने सोचा था बट मुझको टाइम ही नहीं मिला। खैर ड्रोन वाला आ रहा है, हमें पुल पे बुला रहा है। सुबह साढ़े आठ बजे का टाइम दिया था, अभी तक नहीं आया। और मुझे मोटी मत कहना, ये ड्रेस ही ऐसी है। बग्गी बार बार बोल रही थी, आप लोगों को लगेगा मैं मोटी लग रही हूँ, ये ड्रेस ही ऐसी है, मोटी नहीं हूँ मैं। गॉगल्स लगा के दोनों भाई आ गए हैं, दोनों एक दूसरे को फ्रंट कैमरा में दिखा रहे थे। बाकी यस, फिर इनका शायद शूट हुआ है, बार बार पूछा जा रहा था मम्मी कैसा लगा, अच्छा लगा। और तू तो बोल रही थी तू बड़ी एक्ट्रेस है, देखा कितने रीटेक लेने पड़ते हैं, कितनी बार रीटेक, तू तो बोली थी एक्ट्रेस है। फिर नेक्स्ट लोकेशन पे ये लोग आ गए हैं और इसी तरह से कुछ वीडियो इनका हुआ है ख़त्म। तो आज की वीडियो में wedding shoot, pre wedding shoot दिखाया गया है, जिसमें बग्गी, बग्गी की मम्मी, बग्गा और बग्गा की मम्मी, ना इसमें बच्चे को लिया गया। अरे भैया छुटकन्नी जिज्जी उनके बच्चे को बिल्कुल, अरे Pre Wedding shoot है तो बहन तो आ सकती थी, लेकिन बहनिया को नहीं लाया गया है। तो कुल मिला के उनको अभी ये अत्याचार नहीं होगा उस पर, देख लीजिए ये। और उनका वीडियो तक नहीं आ रहा है, सोचिए कितना कितना काम से काम उनके ऊपर सर पे आया हुआ है। तो चलो फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो, मैंने कहा जल्दी से आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाए। बग्गे का Pre Wedding shoot आ चुका है। बड़कन्नी जिज्जी की वीडियो की बात होगी, जिज्जा जी की तबीयत खराब हो गई है, है ना। बाकी ट्रोल वाला <laughs> सिर्फ और सिर्फ क्लिक बेट है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, उसकी बात करेंगे हम लोग कल। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care, bye bye.